वासब गाइज वेलकम तू आर यूटूब चैनल और नीव वीडियो तो भाई आज एक बार फिर से हम एक नई टॉपिक के ऊपर बात करने के लिए दुबारा हाजर क्योंकि बहुत सारे लोगों का मैसेज आ रहे थे बहुत सारे लोगों के इंस्टेग्रम पर भी मेरे और बहुत सारे यूटूब पर भी एक ही कमेंट हैं बहुत सारे लोगों का कि इस वीडियो में हैं कि अगर आप लात्विया में अपलाई करने वाले हो स्टडी अपनी और लात्विया में अ के लिए करोगे तो आपको चीए पड़ाई बांक स्टेट्मेंट तो इसका आप कि आपको आगे आकर दुख देने वाले हम और आपको जो कागस करके सिरीज है इसमें इसके लग से सीरीज में और रहे हम पहले बात की ते हैं, कि हम कर रहे हैं वो आपके लिए तयार हो और आपको पता हो उसमें क्या क्या चीज़ें आपको जरू जरू धरू धाना तो आखरी तक यह वीडियो पूरा सुन लेना और I hope यह वीडियो आपको बहुत हैल्प करें आपकी जर्नई में लात्विया आने में या कहीं भी आपके त्यूचर में जहां भी आप अपना भूबी प्लान करें तो लेस्टार्थ था॥ करने वाले हैं बैंक स्टेटमेंट के बारे में तो भाई जो बैंक स्टेटमेंट होनी चाहिए पहले इसमें था कि हमें मिलीवं 5000 यूरो दिखाने होते थे उसके बाद इन्होंने बैंक अपने अमांट बढ़ाया उसके बाद होगया साथ हजार ही और अब मैं सुनों साले आठ हजार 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 है आप एक बाद कर लेना कोईकि अपडेट हुआ है रिसेटली और मुझे भी कितना हो गया अब बट जब मैं आया था तब 7000 यूरो की जरूरती उससे पहले जब मै सबसे पहले दो चीज़े हैं बैंक के लेटर और बैंक स्टेटमेंट चीज़े हैं थिए अब मुझे कंफॉर्म नहीं कि बैंक लेटर और बैंक स्टेटमेंट बसctors होगे मांगी में काम बैंक लेटर क्या चीज है कि मैं बैंक से मिलेगा जिसमें आपका अधिकुलरेशन रहेका था कि और यह उन्हों सब्सक्राइबर तो एपका नाम होगा डिटेंच आपकी बारे में आपके नाम जरूर रखना राद कि आपका नाम जरूर होना चाहिए आपकी डेट बर्ट जरूरनी चाहिए और तीसरी चीज आपका passport नंबर जरूर रहे यार रखी गाए बात तो आपकी यह तीन चीजे आपका नाम डेट बर्थ और आपका passport नंबर जरूर हो चाहिए बैंक लेटर पे जब आपका हुगा तो इसे कुछ वह इनके पास सबके पास format होता है जो भी आप बैंक लोगे आइसी आइसी आइस बैंक सबको एक अपना अलग एक अपना खुद का format होता है जिसको वो यूज करते हैं और वो कुछ कंपनी का format फिक्स होता है उसमें एडिट भी नहीं हो सकता है तो वो कहेंगे कि हमारे पास तो यह फिक्स पॉर्मेट है आपको बैंक लेटर निकाल के देंगे पर हम उसमें एडिट नहीं कर सकते हैं तो यह भी एक इशू है मैं आपको आपका पासपूर्ट तो आपकी कुछ लैंग्विट को इस प्रकार होगी कि आर क्लाइंट इस अपको बैंक लेटर में होनी चाहिए कि आपके अकॉंट में सवा आट लाख रुपे इंडियन रुपीज है विच इस इक्विलन टू इसमें यूरो अगर आपका बैंक आपक आपका बैंक बैंक लेटर ले वह तीन महीने से जादा वैलिट नहीं होता है तो आप जब भी वह निकल वाए तो यात रखें जब भी आप आ रहे हुआ तो जब भी आप आ रहे हो से तीन महीने के अंदर अंदर आपको वीज़ा के लिए वीजा ले रहा है विजा के बाद यहां आरध धिवी अपलाय रहे हो तो टीन महीने पार भी बना लो बना लू जिस से किए आपके लेटर की जो डेट है वो आपको पूरे तीन महीने मिले किसी भी कारवर्स आपको लेट हो जाता है डेले हो जाता है तो आपके पास इस चीवे अब हम दूसी बात करते हैं लिए कम दो आपको बंके लिट्र के साथ-साथ कोशिश करें कि मेंटेंन रहें ठीके अगर उसमें की से बड़ा अमौन्ट हे निकला एक दम से तो वो पैसा कम हो गया 50000 का फ्राप मेंट यृसरा दॉनला इससी ब्रम आपका खालानता है 3енное और ऐसे भी चांसे है कि वहां डिनाय हो गया कि इंसफीशन फंड्स और उसको इसे डिनाय हो जादीगा तो यह भी हो सकता है तो आप याद रखो कि आप बैंक स्टेट्मेंट और बैंक लेटर दोनों एक ही तारीक को निकालों आप वीजा से अप्लाई करने से पहले बैंक ल सब्सक्राइब करते हैं अगर बैंक लेटर में एक दिक्कत आईगी बहुत सारे लोगो कि आईसेसे बैंक स्ब्सक्राइब का नहीं है इसा कुछ ना टक बट आईसे बैंक में मुझे पता है कि ऐसा है और एक्सिस बैंक भी अपना खुद का फॉर्माट होगा तो वह उसी पर ही बना के दे देते हैं आपको उस फॉर्माट में कहीं भी मेंशेन को पास्पोर्ट तो वो जो चीज है वो थोड़ी सी शायद दरकिनार की जा सकती है अगर करने हो त्यार नहीं है और इसे इंडियन रुपीज में ही मैंशन कर रहा है तो ठीक है कोशिश करो हो जाए तो नहीं हो पाए तो तो फिर भी अंडेस्टेंडबल और शायद कर लेते हैं बट क्या से आपको यह बोलना है कि भाईया आप मेरी डेट और और मेरा पासपोर्ट नंबर और उस पर एक महर मार दो बैंक की अगर वह पैंस से लेके अपने अपने रूल से अपने काईदे कानून है तो वह उसके हिसाब से चलने होंगे और उन्होंने दुबारा एडिट करके कि जो मैंने जो यह किया है मैंने ही किया है यह जो भी करेक्शन किया है वह मैंने किया है तो उससे आपको यह फायदा होगा कि आपको जो आपका लेटर हो परफेक्ट हो जाएगा और फिर आप यहां आके वह लेटर को दिखा सकते हो अगर वह एडिट करने को तयार नहीं ह तो आप हास से भी लिखवा सकते हैं याद रखिएगा और ठपा जरूर लगवा ले वहीं जहां लिखवा रहे हैं तो यह इस तरगी आपकी बैंक स्टेट्मेंट और बैंक लेटर दोनों की हैं याद रहें को चीए जब आप वीज़ा करोगे और जब यहां होगे और रहार करोगे अपना त्रस ब्रहर होकु आपको दो नुगा bet MRC ज़रूर चानिति करोंगे जब फार इसका नुग को आपको दो कॉप्टे ज़रूर कोफिए कोशिच करें ती लगले इंस वींसक तो यह पूरी यह है पूरा तरीका जैसे आप बैंक स्टेटमेंट बंगा सकते हो जब आप यहां आजाओगे जब आप एक साल रहे लोगे तो आप दुबारा बैंक स्टेटमेंट आपको निकाल नहीं पड़ेगे एक साल बाद जब आप अपना रिवाइस करवाओगे अपन पैसा होना चाहिए बैंक स्टेटमेंट डौनों फिजिकल ही वैलेड होती है कॉपी या फोटो कॉपी अलावड नहीं है यह और फोटो कॉपी या फोटो यह नहीं असप्ट करते है तो आपको फिजिकल कॉपी ही चाहिए वित मोहर याद रखिएगा कि आप फोटो से काम चलेगा फिजिकल कॉपी लेके आना यहां और अगर आप यहां आ जाते हैं और अगले साल कराते हैं आपका कोई भाई है वह फंड डालता है उदर क्योंकि जब आप दुबारा रिन्यू कराते हैं आपको सिर्फ बैंक लेटर चाहिए होता स्टेटमेंट तो नहीं चाहिए यह फिर अगर आप में काम कर रहे हैं तो आप अपने अकाउंट में यहां के लोकल अगर में इतने पैसे दिखा सकते हैं एक और चीज़ जो आप कर सकते हैं अगर आपके पैसे नहीं है तो आप अपनी बैंक की अगर आप यहां काम करते तो आपनी सैलेरी स्लिप दिखा सक है तो आई होप यह सारी इंफोर्मेशन आपको बहुत ही बहुत हेल्प करें सारी चीजें मैंने काफी क्लियर शब्दों में बताई है इसे कि आपको ज्यादा समस्या ना हो यहां आने में और मुझे जब मैं अप्लाइ कर रहा था जब मैं सारे डॉकुमेंट्स के जब भी प आप जल्दी से लाइक करें आप समद्धों आप उतनी जाद तरक्की करने वाले हो तो फटा फटल दो बार मत करना एक एक बार करना वह अनलाक हो जाता है तो आप तरक्की करो प्लाइफ में ग्रोकरो और खूब खूब आगे बड़ो प्रिजिनगी में कीप ग्रोइंग ल झाल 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 झाल